जय श्री केदार। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि बाबा श्री केदारनाथ जी की कृपा से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज अगर फिर से मैं हाजिर आप सभी के लिए श्री केदारनाथ जी यात्रा से जुड़ी बड़ी और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर, और आज की जो जानकारी है वो आप सभी तीर्थ यात्रियों के लिए काफ़ी बड़ी और महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में होने वाली है, क्योंकि आप सभी को बता दूं प्रशासन द्वारा केदारनाथ जी यात्रा के साथ साथ चार धाम यात्रा पर आने वाले तीर्थ यात्रियों से बहुत ही बड़ा अनुरोध किया गया है और इसमें आप सभी को कहा गया कि यात्रा फिलहाल अपनी स्थगित रखें। जी हाँ, साथ ही आप सभी को और भी कई सारी यात्रा से जुड़े काफ़ी बड़े और महत्वपूर्ण अपडेट्स इस वीडियो की मदद से देने वाला हूं, तो बने रहेगा वीडियो के अंत तक। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सब तक हमारे डेली अपडेट सबसे पहले पहुंच सकें। साथ ही आप सबको मौसम से जुड़ी भी काफ़ी बड़ी जानकारी देने वाले हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आप देख रहे हैं वीडियो में उत्तराखंड के डीजीपी तीर्थ यात्रु से अपील कर रहे हैं कि फिलहाल केदारनाथ जी यात्रा के साथ साथ अगर चार धाम यात्रा पर आने का प्लान बना रहे हैं जून महीने का, तो फिलहाल अपने प्लान को पूरी तरह से रद्द करें। जी हाँ, ये आप सभी के लिए सबसे बड़ी जानकारी है। इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि केदारनाथ यात्रा पर बहुत ही ज़्यादा तीर्थ यात्री पहुंच रहे हैं, जिससे कि केदारनाथ धाम यात्रा की जो लिमिट है, साथ ही चारों धामों में जो यात्रा की लिमिट है, उससे कहीं ज़्यादा तीर्थ यात्री वहां पर पहुंच रहे हैं। इससे क्या हो रहा है कि यात्रा में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है यात्रियों को। यात्रियों की सुविधा को देखते हुए वहां के डीजीपी अशोक कुमार जी ने कहा है कि फिलहाल सितंबर के बाद भी जो यात्रा होती है वो सबसे सही मौसम में रहती है केदारनाथ जी यात्रा के साथ साथ उत्तराखंड की यात्रा, यानी कि सबसे बेस्ट टाइम जो है वो आपका सितंबर में विजिट करने का रहता है। सितंबर से आप नवंबर तक यात्रा पर आ सकते हैं। फिलहाल इसी वक्त पूरी तरह से आने की कोशिश ना करें। अगर यात्रा पर आ रहे हैं तो अपनी यात्रा फिलहाल आगे की ओर करें, क्योंकि यात्रा में बहुत ही ज़्यादा क्राउड है। क्राउड को देखते हुए उन्होंने ये सभी तीर्थ यात्रियों के लिए एक एडवाइजरी जारी की है अपने फेसबुक पेज पर। साथ ही आप सभी को बता दूं, उन्होंने ये भी कहा है कि मसूरी से आने वाले तीर्थयात्री वहां पर भी कुछ ट्रैफिक का जो जाम है वहां पर भी देखने को मिल सकता है। इसके बाद ही आप सभी को बता दूं, मैं भी आप सबको अपनी तरफ से कह दूं कि फिलहाल केदारनाथ जी यात्रा पर अगर आप सभी आ रहे हैं तो फिलहाल अपनी यात्रा को स्थगित रखें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक होने वाला है यात्रा में। गर्भगृह में आपको प्रवेश नहीं मिलेगा दर्शनों के लिए। इसके बाद ही आपको स्वर्ण मंडल से दर्शन करने को मिलेंगे, जिससे कि आपको एक बात क्लियर रहेगी कि आपको मंदिर परिसर में गर्भगृह में दर्शन नहीं रहेंगे। ठीक है, आप सभी को बता दूं, यात्रा पर जा रहे हैं तो फिलहाल अपनी यात्रा को अगले मंथ्स के लिए डिले करें, क्योंकि आप सभी को बता दूं यात्रा में बहुत ही ज़्यादा क्राउड है। क्राउड के चलते आप सभी को दर्शनों में दिक्कत हो सकती है।
आप सबको लास्ट में वीडियो भी दिखाऊंगा कि वहाँ के डीजीपी ने क्या संदेश दिया है आप सभी के लिए। और साथ ही साथ आप देख रहे हैं कि यात्रा ये फिलहाल ओल्ड वीडियोज़ है, पर इससे भी ज़्यादा भीड़ आज केदारनाथ धाम में उमड़ रही है, जो आप सभी के लिए सबसे बड़ी जानकारी है। साथ ही आप सभी को बता दूं, डीजीपी ने साफ तौर पर यह कहा है कि फिलहाल जितने भी यात्री आ रहे हैं जून महीने में अपनी यात्रा को लेकर, कई सारे तो ज़्यादा भी आ जाते हैं, ठीक है, कई सारे लोग घूमने भी आ जाते हैं, पर आप सभी को बता दूं फिलहाल अपनी यात्रा को अगले मंथ्स में डिले करें ताकि यात्रा में जो लिमिट है उसके मुताबिक यात्रा चले और आने वाले तीर्थ यात्रियों को और दर्शन करने वाले यात्रियों को भी किसी प्रकार की दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। साथ ही साथ आप सभी के लिए सबसे बड़ी जानकारी अब ये बनती है कि मौसम कैसा रहेगा। देखिए, मौसम नॉर्मली ख़राब रह सकता है और छुटपुट बारिश भी बीच बीच में होती है। फिलहाल मौसम साफ है। साथ ही साथ यात्रा पर आ रहे हैं तो यात्रा पर आने से पहले ये भी जान लें कि मौसम कैसा रहेगा, ठीक है। हमारे चैनल द्वारा हर दिन आप सबको अपडेट किया जाता है, तो इसीलिए चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप सभी के लिए फ़िलहाल सबसे बड़ी जानकारी यही है कि केदारनाथ धाम में भारी भीड़ है। इसी बीच उत्तराखंड के डीजीपी ने भी तीर्थ यात्रियों को निर्देश दिए हैं कि फ़िलहाल अपनी यात्रा को नेक्स्ट मंथ्स में करें ताकि वह अपनी यात्रा को आराम से कर सकें, बिना भगदड़ के कर सकें। तो देखिए, यह अब आप पर डिपेंड करता है, क्योंकि आप सभी को बता दूं काफ़ी ज़्यादा क्राउड केदारनाथ धाम में पहुंच रहा है। आपको ऐसा सुकून यात्रा में नहीं मिलने वाला है जैसा आपको बाद में मिलेगा, क्योंकि आज तो बहुत ही ज़्यादा क्राउड रहेगा। क्राउड के बीच आपको धक्का मुक्की भी लगता रहेगा, तो इससे कहीं ना कहीं आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ आप सभी देख रहे हैं कि केदारनाथ यात्रा मार्ग है, ये रामबाड़ा रेंज है और रामबाड़ा से खड़ी चढ़ाई भी केदारनाथ की शुरू हो जाती है। आप सभी के लिए सबसे बड़ी जानकारी बता दें कि केदारनाथ यात्रा में क्राउड है, गर्भगृह में प्रवेश नहीं मिलेगा। स्वर्ण मंडल से ही केदारनाथ जी के दर्शन होंगे, यानी कि मंदिर के भीतर से दर्शन होंगे, पर मंदिर के भीतर भी अंदर एक दरवाज़ा जाता है गर्भगृह के लिए, उससे बाहर ही से आपको दर्शन देखने को मिलेंगे। और साथ में उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो और इस निर्देश पर ज़रूर अपना अमल करें जो आप सभी के लिए डीजीपी उत्तराखंड अशोक कुमार जी ने दिया है कि अपनी यात्रा को फिलहाल आगे की ओर रखें, ठीक है, यानी कि डिले करें अपनी यात्रा को ताकि आपको यात्रा में किसी भी प्रकार की परेशानियों का सामना ना करना पड़े। ये आप सभी के लिए ज़रूरी जानकारी बता दें। और साथ में उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जय श्री केदारनाथ जी।